Hello everyone, my name is Professor Nilesh Khanderiya from Noble Group of Institution. चलिए लास्ट लेक्चर में हमने सम कंप्लीट किया था, सम नंबर 4, जिसमें हमने बैलेंस शीट का पूरा फॉर्मेट इंफॉर्मेशन के साथ कैसे बनता है वो हमने देखा था। तो चलिए अब, अब इस लेक्चर में हम शुरुआत करते हैं Profit and Loss Statement से। तो चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए आपकी स्क्रीन के सामने सम नंबर है 5। इसमें हम पढ़ने वाले हैं P&L और उसका पूरा फॉर्मेट, यानी कि Profit and Loss Statement information के साथ कैसे बनता है। अगर आपको इसका फॉर्मेट नहीं पता तो पहले आप, आप आई बटन पर क्लिक करके पुराना वाला वीडियो देख सकते हो जिसमें हमने पूरा P&L स्टेटमेंट कवर किया था। और उसके बाद कौन सा हेड में आप कौन सी इंफॉर्मेशन लिखोगे वो भी हमने नोट्स टू Account वाले लेक्चर में किया हुआ है। आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाए, आप वहां पर जाकर देख सकते हो। तो चलिए ये हम शुरू करते हैं। अब देखिए आपके सामने है सम नंबर 5। पहले हम क्वेश्चन रीड कर लेते हैं सिंपली। देखिए Final Account कुछ भी डिफिकल्ट नहीं है, आपको सिर्फ सिंपली फॉर्मेट प्रैक्टिस करना है और फॉर्मेट आपको अगर आ रहा है पूरा का पूरा तो आपको Final Account एकदम सिंपल लगेगा। यानी कि जो स्टेटमेंट हम बना रहे हैं वो हमें अगर पूरी तरह से आ रहा हो तो सिंपल है ये Final Accounts. तो चलिए सिंपली पहले देख लेते हैं। Prepare statement of P&L of Shri Sahajanand Limited from the following balances for the year ending on 31st March 2017 as per Schedule 3 of Companies Act 2013। चलिए हमें सिंपली यहाँ पर P&L स्टेटमेंट बनाने को बोला गया है। अब देखिए उसमें थोड़ी सी इंफॉर्मेशन दी गई है। पहले हम सिंपल वाला सम कर दें। अब इसके बाद इस लेक्चर में दो सम आने वाले हैं। एक होगा बेसिक सम जिसमें हम P&L बैलेंस शीट एक साथ में बनाना सीखेंगे, उसमें दो तीन एडजस्टमेंट होंगे। उसके बाद एक आएगा मास्टर सम, यानी कि इसके बाद इस सीरीज में दो वीडियो अपलोड होने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं। पहले ऑफिस एंड एक्सपेंस। अब देखिए सिंपली आप इसमें पहले क्या कीजिए, पहले तो आप पूरा का पूरा P&L स्टेटमेंट बना लीजिए। उसके बाद सिर्फ आपको साइड में लिखना है उसका। अगर एक या दो से ज्यादा इंफॉर्मेशन आती है तो आप नोट्स टू Account बनाइए, लेकिन यहाँ पर तो एक एक इंफॉर्मेशन ही दी गई है, यानी कि मैं नोट्स टू Account यहाँ पर बनाने वाला नहीं हूँ। तो चलिए ऑफिस है, office and sales expense, sales, salary, wages, purchase, opening stock, debenture interest, profit on sale of investment, closing stock and then provision for tax. अब देखिए सबसे पहले अगर P&L स्टेटमेंट की हम बात करें तो सिंपली पहले हम लिखेंगे श्री सहजानंद लिमिटेड, उसके बाद उसके बाद लिखेंगे statement of profit and loss, उसके बाद हम लिखेंगे statement of profit and loss for the year ending on 31 March 2017। उसके बाद फॉर्मेट बना देंगे particulars, note number, amount rupees. अब देखिए सबसे पहले आता है रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, यानी कि जो हमारी पूरी की पूरी बिजनेस की इनकम है, यानी कि प्योरली बिजनेस की, तो वो हम कहां पर लिखेंगे, यहां पर लिखेंगे। तो देखिए यहां पर सेल्स आएगा, अगर सेल्स रिटर्न होगा तो यहां से आप माइनस करोगे, लेकिन यहां पर हमें सिर्फ सेल्स दिया गया है, तो सेल्स कितनी अमाउंट है, 16 लाख। तो चलिए यहां पर लिख देते हैं 16 लाख।
इसको कर देते हैं हम टिक, यानी कि हम दोबारा इसको देखें नहीं। उसके बाद उसके बाद यहाँ पर सेल्स रिटर्न नहीं दिए गया है तो सिंपली हम सेकंड पर चलते हैं। सेकंड क्या आता है उसके बाद अदर इनकम। अब अदर इनकम यानी कि आपकी सेल्स के सिवाय की कोई भी इनकम हो तो आप कहां पर लिखोगे, अदर इनकम में। देखिए यहाँ पर एक profit on sale of investment हमें दिया गया है, यानी कि हमारी इनकम है, बेनिफिट है, लेकिन हमारा बिजनेस का नहीं है। किसका है, इन्वेस्टमेंट का। तो सिंपली हम उसको कहां पर लिखेंगे, अदर इनकम में। तो चलिए इसको भी लिख देते हैं हम पहले। अमाउंट कितनी है, 26,000। तो चलिए हमने लिख दिया other income profit on sale of investment 26,000। Total हम बाद में लास्ट में लगाएंगे। उसके बाद आएगा टोटल रेवेन्यू, या यहाँ पर आप सिंपली लिख सकते हो total income, revenue from operation and other income का हम टोटल लगाएंगे। उसके बाद एक्सपेंसेस, उसमें सबसे पहला क्या आएगा, परचेस। अब देखिए परचेस की अमाउंट हमें कितनी दी गई है यहाँ पर, 7,10,000। तो चलिए यहाँ पर लिख देते हैं 7,10,000। अब देखिए अगर आपको परचेस रिटर्न दिया गया है तो आप इसी में से माइनस करोगे यहाँ पर ही, ठीक है। यहाँ पर तो हमें परचेस रिटर्न नहीं दिया गया है तो हम डायरेक्टली सिंपली तो हम डायरेक्टली परचेस यहाँ पर लिख देते हैं 7,10,000। उसके बाद आता है चेंज इन स्टॉक। अब चेंज इन स्टॉक में आप सिंपली क्या करोगे, ओपनिंग माइनस क्लोजिंग स्टॉक की अमाउंट अगर आपको दी गई होगी तो आप यहाँ पर ओपनिंग में से क्लोजिंग माइनस करोगे। तो देखते हैं यहाँ पर ओपनिंग की अमाउंट है 60,000 और क्लोजिंग की अमाउंट है 70,000। तो चलिए हमें सिंपली क्या करना है, ओपनिंग माइनस क्लोजिंग। तो सिंपली हम करेंगे यहाँ पर 60,000 माइनस 70,000 यहाँ पर लिखेंगे। उसके बाद 60,000 में से अगर आप 70,000 माइनस करोगे तो आंसर आएगा माइनस में, मतलब कि नेगेटिव आएगा। तो हम नेगेटिव में यहाँ पर लिखेंगे माइनस टेन थाउजेंड। तो लिख दिया हमने माइनस टेन थाउजेंड, ठीक है। उसके बाद उसके बाद क्या आता है, डायरेक्ट एक्सपेंस। अब देखिए डायरेक्ट एक्सपेंस अगर आप नहीं लिखोगे तो भी चलेगा। वेजेस को अगर आप अदर एक्सपेंस में डाल दोगे तो भी आपके कोई भी मार्क्स नहीं काटेगा, लेकिन सिंपली अगर आपको याद हो तो सिंपली आप ऐसे लिख सकते हो। तो फिर उसके बाद आएगा डायरेक्ट एक्सपेंस, यानी कि सिंपली आप टी फॉर्मेट का जो हमारा Final Accounts था, यानी कि जो आपने ट्वेल्थ में पार्ट वन में यानी कि पार्टनरशिप और सोल प्रोप्राइटरशिप का जो आपने पढ़ा था, वो अगर आप देखते हो तो सिंपली उसमें आप जो भी एक्सपेंसेस ट्रेडिंग में डेबिट करते हो, यानी कि डायरेक्टली कनेक्टेड है बिजनेस के साथ, तो वो एक्सपेंसेस आप कहां पर लिखोगे, डायरेक्ट एक्सपेंस के अंडर लिखोगे। तो यहां पर सिंपली हमें सिर्फ एक ही दिया गया है वेजेस, अमाउंट कितनी है 40,000। तो चलो हम लिख देते हैं यहाँ पर वेजेस 40,000 40, ठीक है। उसके बाद आता है एम्प्लॉइज बेनिफिट एक्सपेंस। अब देखिए एम्प्लॉइज के रिलेटेड आप जो भी एक्सपेंडिचर करते हो वो कहां पर आएगा, एम्प्लॉइज बेनिफिट एक्सपेंस के अंडर आएगा। तो सिंपली यहां पर हमें एक ही वर्ड दिया गया है सैलरी, अमाउंट है 5 लाख। तो सिंपली हम यहां पर लिख लेते हैं 5 लाख। तो चलिए यहां पर हमने लिख लिया 5 लाख।
चलिए उसके बाद, उसके बाद क्या आता है, फाइनेंस कॉस्ट, यानी कि जो भी आपने मार्केट से फाइनेंस कलेक्ट किया हुआ है उसको आपको एवरी ईयर कुछ ना कुछ रिटर्न देना पड़ेगा, ठीक है। उस रिटर्न, वो रिटर्न आपके लिए क्या कहलाएगा, एक्सपेंस। अब वो एक्सपेंस आप कहां पर लिखोगे, फाइनेंस कॉस्ट के अंडर लिखोगे। तो सिंपली यहां पर फाइनेंस कॉस्ट में अगर आप देखो तो डिबेंचर का इंटरेस्ट दिया गया है ट्वेंटी थाउजेंड, तो चलिए यहां पर लिख देते हैं ट्वेंटी थाउजेंड। तो यहां पर भी हमने लिख दिया ट्वेंटी थाउजेंड। चलिए यहां पर हमारा हो गया, लिख दिया हमने। उसके बाद आता है डेप्रिसिएशन एंड अमोर्टाइजेशन। देखिए यहाँ पर डेप्रिसिएशन की कुछ भी कोई भी इंफॉर्मेशन दी नहीं है, तो सिंपली मैं यहाँ पर डैश कर देता हूँ या जीरो लिख सकते हो आप, ठीक है। अगर नहीं लिखोगे, स्किप करोगे तो भी चलेगा इसको। उसके बाद आता है last and final other expense. अगर कोई भी एक्सपेंस ऊपर रह गया है, यानी कि वो ऊपर वाले purchase, change in stock, direct expense, finance cost कहीं पर भी नहीं कवर हो रहा है, तो आप कहां पर लिख सकते हो, अदर एक्सपेंस में। तो देखिए अदर एक्सपेंस में यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, ऑफिस एंड सेल्स एक्सपेंस। तो ऑफिस एंड सेल्स एक्सपेंस हमको कितना दिया गया है, फोर्टी थाउजेंड। तो सिंपली हम यहाँ पर लिख देंगे office and sales expense amount है फोर्टी थाउजेंड। तो चलिए हमने यहाँ पर लिख दिया। अब हम लगाएंगे टोटल। तो चलिए निकाल लेते हैं कैलकुलेटर। सबसे पहले अगर मैं टोटल लगाऊं इनकम साइड का, तो सबसे पहले सेल्स है sixteen lakh plus twenty six thousand other income, तो टोटल कितना आया सिक्सटीन लाख ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड। तो चलिए यहाँ पर हमने लिख दिया। उसके बाद हम करेंगे एक्सपेंस साइड का टोटल। अब देखिए एक्सपेंसेस में सबसे पहले है seven lakh ten thousand purchase का, तो सिंपली यहाँ पर हम लिखेंगे seven lakh ten thousand plus, उसके बाद है माइनस, यानी कि चेंज इन स्टॉक है वो नेगेटिव है तो हम सिंपली माइनस करेंगे टेन थाउजेंड। उसके बाद प्लस वेजेस कितना दिया गया है हमें फोर्टी थाउजेंड, तो प्लस फोर्टी थाउजेंड। उसके बाद एम्प्लॉइज बेनिफिट एक्सपेंस यानी कि सैलरी कितनी दी गई है फाइव लाख रुपीज, तो सिंपली हम टोटल करते हैं फाइव लाख रुपीज। उसके बाद है ट्वेंटी थाउजेंड तो ट्वेंटी थाउजेंड, उसके बाद है फोर्टी थाउजेंड तो प्लस फोर्टी थाउजेंड। चलिए हमारा एक्सपेंस सेट का टोटल हो गया थर्टीन लाख। कितना हो गया थर्टीन लाख। तो सिंपली यहाँ पर टोटल एक्सपेंसेस में हम लिख देते हैं थर्टीन लाख। अब देखिए प्रॉफिट बिफोर टैक्स कितना आएगा, तो उसमें आप करोगे रेवेन्यू में से आप टोटल एक्सपेंस माइनस करोगे तो आपको मिलेगा प्रॉफिट बिफोर टैक्स। तो सिंपली sixteen lakh twenty six thousand minus thirteen lakh, तो आपको प्रॉफिट बिफोर टैक्स कितना मिला थ्री लाख ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड। तो लिखते हैं थ्री लाख ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड। उसके बाद प्रोविजन फॉर टैक्स, यहाँ पर आपको परसेंटेज भी दे सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हमें तो डायरेक्टली अमाउंट दी गई है, तो हम यहाँ पर डायरेक्टली लिख देंगे अमाउंट one lakh sixty three thousand, यानी कि फिफ्टी परसेंट जितना टैक्स हमें यहाँ पर दिया गया है। तो चलिए थ्री लाख ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड में से अगर हम टैक्स माइनस करेंगे तो हमें जो भी मिलेगा प्रॉफिट वो कौन सा होगा, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। तो चलिए यहाँ पर माइनस कर देते हैं वन लाख सिक्सटी थ्री थाउजेंड। तो सिंपली प्रॉफिट आफ्टर टैक्स भी कितना आया वन लाख सिक्सटी थ्री थाउजेंड। चलिए यहाँ पर हमारा सम होता है कंप्लीट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video. Till then bye bye, take care.